Best game booster for Android in 2024। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, ये है मेरा BGMI, यहाँ पर आपको COD नज़र आ रहा है, कॉल ऑफ ड्यूटी, एंड यहाँ पे और भी फ्री फायर मैक्स वगैरह हम खेलते हैं। तो ये सारे गेम खेलने के लिए बेस्ट game booster अगर आप चाहते हैं, हमने बहुत सारा वीडियो बनाए हैं, आप एक एक वीडियो के ऊपर अलग अलग देख सकते हैं। आपके डिवाइस के ऊपर जो काम पे आएंगे आप उसको इजीली यूज़ करना। अब देखिए यहाँ पर रेटिंग की बात किया जाए, 3.8 स्टार का रेटिंग है। कमाल की बात यह है, ये प्ले स्टोर का ही एप्लीकेशन है। अगर बात किया जाए 5 मिलियन प्लस इसका डाउनलोड है, इंस्टॉलेशन प्ले स्टोर के ऊपर से 5 मिलियन से भी ज्यादा लोगों ने की है। एप्लीकेशन का नाम क्या है वो मैं आपको दिखा दूंगा, आप फ्री में प्ले स्टोर के ऊपर सर्च करके इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन क्या क्या चीज ये देने वाला है वो चीज एक बार देख लीजिए। जैसे हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे ना, आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आएंगे। यहाँ पे हम अलाउ बटन के ऊपर क्लिक कर देते हैं। सिंपल सा इंटरफेस है, आपके सामने यहाँ पे दिखने के लिए मिल जाते हैं। आपके रैम कितना यूज हो रहा है, साथ ही साथ आपके फोन के ऊपर टेम्परेचर कितना है, यानी आपके फोन हीटसिंक कितना हो रहा है, आपके स्टोरेज कितना खाली है, वो यहाँ पर दिख जाते हैं। अगर बात किया जाए, आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं ये वाला सेटिंग्स के ऊपर, जैसे यहाँ पे क्लिक करना देते हैं ना, यहाँ पे आपको विजेट्स दिखने को मिलता है, नोटिफिकेशन ब्लॉकर दिखने को मिलता है। गेम यूजेस के ऊपर जैसे हम लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पे जब जब आप गेम खेलेंगे वहाँ पे कितना आपको यूज हो रहे हैं वो दिखने को मिलता है। डिवाइस इन्फो के ऊपर आपके डिवाइस के इन्फॉर्मेशन दिखने को मिलते हैं। सेटिंग्स के ऊपर अगर हम क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर मीडिया वॉल्यूम, रिंगर वॉल्यूम, ये सारे के सारे चीज दिखने को मिलते हैं। टेम्परेचर यूनिट आप लोग सेल्सियस से फ़ारेनहाइट कर सकते हैं, वो अलग अलग बात है। यहाँ पर डिसेबल ऑटो ब्राइटनेस को आप लोग बंद या चालू कर सकते हैं। अब कमाल की बात मैं आपको बताने वाला हूँ, ये सारे फीचर्स आपको मिल रहा है। अब ऐड गेम के ऊपर हमें क्लिक कर देना है। अगर हम ये यूज करना चाहते हैं, यहाँ पे जैसे क्लिक कर देंगे, हमारे फोन के ऊपर सारे के सारे गेम एप्लीकेशन दिखने के लिए मिल जाएंगे। और एक चीज, ये आप अपने कोई वीडियो एडिटिंग के टाइम पे भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर COD हमने ऑन कर ली है, BGMI on कर ली है, फ्री फायर को भी ऑन कर ली है। साथ ही साथ अगर बात किया जाए यहाँ पर और भी गेम अगर हम ऐड करना चाहते हैं, कोई भी पॉसिबल नहीं, मतलब प्रॉब्लम नहीं, यहाँ पर कोई भी लिमिटेशन ऐसा नहीं है। देखिए गेम हमने ऐड कर ली है, बैक कर देंगे, यहाँ पे सारे गेम हमारा आ चुका है। लेकिन एक चीज यहाँ पे ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है, मैं आपको ये बताऊंगा, आप लोग आपका खुद का जो ओरिजिनल आईडी है उसको लेकर यहाँ पे पहली दफा गेम प्ले मत कीजिए, क्योंकि हर एक गेम कंपनी ये बताते हैं कि भाई आप लोग हमारे गेम ना कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के अंदर जाके ओपन मत करो, इससे आपका अकाउंट सस्पेंड या बैन हो सकते हैं। तो ये आपको कोई नहीं बताता, बस आपके वीडियो बनाकर छोड़ देते हैं। लेकिन मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं, आप लोग अगर यूज करना चाहते हैं कोई सेकेंडरी आईडी से ट्राई करके देख सकते हैं। अगर आपको सेफ एंड सिक्योर लगे तो उसके बाद आप लोग यूज करना। ये सारी चीज होने के बाद आप जब गेम खेलना चाहोगे, आपको सिंपली यहाँ पे किसी भी गेम के ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ से आपका गेम रन हो जाएंगे। ये एप्लीकेशन अगर आप लेना चाहते हैं, प्ले स्टोर के ऊपर चले जाना। ये जो एप्लीकेशन आपके सामने दिख रहा है game booster manage launcher, ये आपको दिखने को मिल रहा है। ये आप लोग सर्च कर लेना और ये एप्लीकेशन आपको दिखने के लिए मिल जाएंगे प्ले स्टोर के ऊपर। आप इसको फ्री में इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए ये जो चैनल आप लोग देख रहे हैं ना, यहाँ पर हम टॉप से टॉप, इस साल के टॉप से टॉप वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं, प्ले स्टोर के अंदर से ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो हमें मोटिवेट करने के लिए ऐसे वीडियो और भी बनाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना।